UPSSSC का लेखपाल का रिजल्ट आ ही गया है, सबको लगभग लगभग पता ही हो गया होगा। तो इसमें रीतू नाम की एक लड़की है जिन्होंने नकल से किया है टॉप और पढ़ने वाले धुरंधर हुए फ्लॉप। अब ये कहानी कहाँ से आई, तो एक साल पीछे आपको रिमाइंड कराते हैं थोड़ा सा कि जब UPSSSC Lekhpal का पेपर हुआ था, उसी पेपर के समय ये जो मैंने यहाँ पे लगाया हुआ है, Social media से लेके लगाया हुआ है, इसी Youtube पे सर्च करके आपको ये मिल जाएगा। ये वो आंसर की है जो रीतू को एग्ज़ाम स्टार्ट होने के पहले ही मिल गया था, जिसको लेकर के रीतू एग्ज़ाम में गई और उनके पेपर के साथ ही इस जो आंसर की है, आंसर शीट है, उनके उनके साथ पकड़ा गया था इस आंसर शीट के साथ, और ये Social media खूब वायरल हुआ था। मैंने भी वीडियो बनाया था जिस सेंटर पे ये बवाल हुआ था, उस वीडियो का लिंक जो है इसी वीडियो के लास्ट में दे देंगे, मतलब जैसे ही वीडियो समाप्त होगा उस, उस वीडियो को आप आसानी से देख पाएंगे। एक साल पहले का वीडियो बनाया गया था वो। तो नकल कैसे किया रीतू ने और रीतू कैसे अब लेखपाल बनने जा रही हैं, और रीतू जो है लेखपाल बन के रहेंगी, क्योंकि रीतू ने पहले से ही तय कर लिया था उन्हें लेखपाल बनना है। ठीक है, तो आगे भी आपको दिखाएंगे रीतू का जितना भी इसमें खाका बाका है, थोड़ा Social media से और थोड़ा UPSSSC की साइट से इनके डिटेल से मैंने भी निकाला है और काफ़ी लोगों ने निकाला है Social media पे, तो मैं भी सोचा अपने चैनल पे एक बार क्यों ना दिखा दूँ। स्टेटस में इनका चेक करेंगे रिजल्ट तो देखेगा यहाँ पे qualified for next stage of document verification. ये हरा वाला लाइन जो काफ़ी लोग वेट कर रहे थे, काफ़ी धुरंधर जो तैयारी कर रहे थे, वो सोच रहे थे ये हरी वाली लाइन मेरे को भी देखने को मिलेगी, लेकिन उन्हें काश यह लाल वाली लाइन उन्हें देखने को मिल रही है कि वो लोग डीवी के लिए सिलेक्ट नहीं है। तो अफसोस तो हुआ ही होगा और सबको होना भी चाहिए, क्योंकि सीटें हैं आठ हज़ार के आसपास और इसमें संदिग्ध बैठे हैं पंद्रह हज़ार के आसपास। ये हम नहीं कह रहे, ये कोई Social media का आदमी नहीं कह रहा, ये तो गवर्नमेंट के जो नुमाइंदे हैं, यानी कि जो संस्थाएं हैं जो चेक करने वाली हैं, जो जांच करने वाली हैं, नकल वगैरह को रोकने वाली हैं, वो खुद ही बता रहे हैं कि पंद्रह हज़ार संदिग्ध बैठे थे, उसी में एक संदिग्ध रीतू भी थी। तो जब ये परीक्षा हुई थी लेखपाल की, उसी समय काफ़ी लोग Social media पे डाले भी थे कि जो आंसर की आया है रीतू का साथ में, ये लोग काफ़ी लोगों ने सेव कर लिया था। ठीक है, सेव करें भी क्यों ना, क्योंकि वास्तविकता भी तो जानना था कि बातें सही है कि गलत है। तो बाद में पता चला जब लेखपाल से पहले ही UPSSSC पेट का 2021 का रिजल्ट आया और रीतू खूब अच्छे नंबर से, खूब अच्छे परसेंटाइल से पास की, टॉप की, तब जाकर के सबको यकीन थोड़ा बहुत हो गया फिफ्टी परसेंट कि रीतू बहुत ही अच्छा नंबर लाएंगी। तो लेखपाल का जब रिजल्ट हुआ, मतलब एग्ज़ाम हुआ और एग्ज़ाम में आंसर की ये पकड़ा गया, तब जा कर के सबको वन ज़ीरो वन परसेंट ये विश्वास हो गया कि रीतू को लेखपाल बनने से अब कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि रोकने वाले ही तो इनको आंसर की प्रोवाइड करा रहे होंगे, तभी तो ये लेकर के गई, वो भी ओरिजिनल वाला आंसर की जो जा कर के कहीं से Social media से खोज करके या UPSSSC की साइट पे जो आंसर की अपलोड होती है लगभग लगभग उससे मैच कर रही थी। तो रीतू और कौन-कौन सी परीक्षाओं के लिए आवेदन की थी, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। साथ ही एक चीज़ और दिखा दें, ये रीतू का पूरा डिटेल है जो कि Social media से मैंने स्क्रीनशॉट लिया है। यहाँ पे देख सकते हैं ये पेट 2022 का इन्होंने एग्ज़ाम तो नहीं दिया था क्योंकि अनुपस्थित या एबसेंट है, क्योंकि 2022 का पेट है। इन्होंने 2021 के पेट पे लेखपाल का भरा था और सबने भरा था, जितने लोग भी एलिजिबल रहे होंगे, तो उन्हें पहले से ही पता था हमें लेखपाल बनना ही बनना है, तो 2022 का पेट क्यों देने जाएँ, ठीक है, चाहे जो भी मैटर रहा हो वो तो रीतू ही जानेंगी, ठीक है। तो यहाँ रीतू का पूरा डिटेल है, ये भी मैंने Social media से ही लिया है, स्क्रीनशॉट लिया है वगैरह, ठीक है। आपको पता होगा ये अगर किसी कैंडिडेट का नाम और उसके पिता का नाम और उसका डेट ऑफ बर्थ पता चल जाए तो उसका रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह निकल जाता है और रजिस्ट्रेशन नंबर से डेट ऑफ बर्थ से रिजल्ट आ जाता है, ठीक है। इसमें कोई तो नई बात है नहीं। तो ये सारे डिटेल हैं जो रीतू के हैं और काफ़ी परीक्षाओं में वो आवेदन कर पाई थी, क्योंकि आपको पता ही होगा अच्छे नंबर रहेंगे तभी सारी परीक्षाओं में आवेदन हो सकता था। जैसे कि यहाँ पे मुहर्रिर है, स्पेशली लेखपाल है, तो लेखपाल की परीक्षा में इनके अच्छे नंबर आएंगे और ये लेखपाल भी बनेंगी। बात रही डीवी की, अब डीवी कराने जाएंगी कि नहीं जाएंगी, क्योंकि धीरे धीरे Social media पे काफ़ी वायरल हो रही हैं, तब भी हुई थी, लेकिन अब कुछ ज़्यादा ही वायरल होंगी क्योंकि अब तो लेखपाल बनने की बारी है। तो इनका जब डीवी होगा और डीवी में ही पता चलेगा कि ये कहीं कुछ डीवी में तो नहीं कुछ प्रोग्राम बनाई थी, ठीक है। बाकी आगे देखना होगा कि भाई इसमें क्या होता है, अभी विचार का विषय है। बाकी जैसे ही कुछ इसके बारे में और पता चलता है कि इस परीक्षा में क्या होना है या लेखपाल की वैकेंसी में, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि कोर्ट में भी मामला चल रहा है इसका, तो जैसे ही कुछ इसके बारे में जानकारी मिलती है आपको चैनल के माध्यम से बताया जाएगा। आपकी क्या राय है इस रीतू को लेकर के और रीतू के इस लेखपाल बनने की प्रक्रिया को लेकर के कमेंट बॉक्स में जरूर छापिएगा। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।